हेलो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है आपका? पहले तो गाइस आप सभी को वेरी हैप्पी होली। और यार इस वाली जो होली की छुट्टियां हैं, इस बार मैंने सोचा है कि आपको हम ऐसी 4K smart TV recommend करने वाले हैं जो मुझे खुद पर्सनली अच्छी लगती हैं। मतलब कि देखो बहुत सारी टीवी हैं अच्छी, बहुत सारी हैं, बट कुछ ऐसी हैं जो यार मुझे पर्सनली लगता है कि भाई साहब ये टीवी मेरे घर में होनी चाहिए। ऐसी कुछ टीवी आपको बताने वाले हैं 4K smart TV जो कम पैसों को भी बताएंगे, ज्यादा पैसों को भी बताएंगे। और चलो जल्दी से वीडियो शुरू कर जाए। और एक ही रिक्वेस्ट यार इस वाली होली में यार लगे यार मेरे चैनल को जाकर जल्दी Subscribe करने साथ साथ बेल आइकन कॉल कर let's start the video. हाँ तो गाइस चलो यार वीडियो शुरू कर जाए। और वीडियो शुरू करते करते आपसे खाली मुझे एक ही सपोर्ट चाहिए। सबसे पहली बात, अगर आपको कोई भी 4K TV पसंद आती है जो कि मेरे खुद को द्वारा चॉइस वाली मेरी खुद की टीवी है, तो उस सबकी जो लिंक्स होगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, वहां जाकर के अपनी मन पसंद टीवी खरीद सकते हो। और एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज यार मेरी दी हुई लिंक से अपनी टीवी को परचेस करिए, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। और जब मेरी दी हुई लिंक से परचेस करते हो ना, मुझे कुछ छोटा सा अमाउंट मिल जाता है और उस पैसे को इकट्ठा करके हम ऐसी टीवी को लाते हैं, अनबॉक्स करते हैं और आपको सब कुछ सच बता पाते हैं बिना किसी ब्रांड के दबाव में आए बिना, और आपको एक सिंगल रुपए भी एक्स्ट्रा देने नहीं होते हैं। इसीलिए यार please buy from my link जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाली है। और लग यार चैनल को Subscribe जरूर करते जाना यार। हाँ तो गाइस चलो बताइए आपको मेरी सबसे ज्यादा फेवरेट टीवी में सबसे पहली टीवी कौन सी है जो मुझे खुद पसंद है और मैं बताऊंगा क्यों पसंद है। सबसे पहले पहली टीवी वो है Acer V series QLED TV. भाई साहब बताया जाए अगर Acer V series QLED TV है तो सुन के पता चला होगा ये QLED TV है और इसकी जो प्राइसिंग है वो बहुत ज्यादा अच्छी है, क्योंकि यार जो QLED TV है वो ज्यादातर हमेशा शुरू ही होती है पचास हजार, साठ हजार, सत्तर हजार रुपए से। लेकिन ये जो टीवी है भाई साहब ये आपको twenty six to twenty seven rupees में 43 इंच की 4K smart TV मिल जाएगी। और लेकिन यही नहीं, आप सोच रहे हो यार कलर पिक्चर क्वालिटी खराब, भाई साहब इतनी अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटीज वाली टीवी में वाकई में है कि मैं हैरान रह गया था देखकर कि इतनी कम प्राइसिंग में वाकई में ये जो रिसर्च करी है एसर कंपनी ने वाकई में काबिलियत तारीफ वाली चीज़ है। और बहुत अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ इसमें two G B RAM, sixteen G B की स्टोरेज, थर्टी वॉट के डॉल्बी एटमॉस के स्पीकर, ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसमें यार कमी रखी हो कंपनी ने। साथ साथ में सर्विसिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी दे रही है इस समय में कंपनी, हर एक मामले में ऑलराउंडर अच्छी टीवी। यही नहीं, अगर आप 50 इंच की टीवी लेने जाते हो तो आपको thirty two to thirty three thousand और वहीं 55 इंच की टीवी लेते हो तो मात्र आपको 37 या 38,000 रुपीज़ की मिल जाएगी। इतने बढ़िया प्राइसिंग के साथ इस टीवी में QLED TV मिल रही है। पिक्चर क्वालिटी में जो है, जो ब्राइटनेस है वो बहुत अच्छी, खासकर अगर आपके रूम में ब्राइटनेस ज़्यादा है तो टीवी की ब्राइटनेस भी ज़्यादा चाहिए होती है, क्योंकि QLED TV इसीलिए इसमें ब्राइटनेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मुझे लगती है। और इस टीवी को इसीलिए मैंने अपनी लिस्ट में, फेवरेट में मेरी लिस्ट में है ये, और पर्सनली यार मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है जिस प्राइस में टीवी, इसीलिए मैंने इसको चुना हुआ है। और आपको भी अगर ये फेवरेट टीवी खरीदनी है ना तो इसकी जो लिंक होगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। और रिक्वेस्ट है प्लीज मेरी दी हुई लिंक से अपने टीवी को परचेस करिएगा। और मैं वादा करता हूं अगर आपने अपने घर में यार टीवी लाओगे आपके चेहरे पर हमेशा अगले 7-8 साल तक स्माइल बनी रहेगी। हाँ तो गाइस अब दूसरी मेरी फेवरेट टीवी जो बताना चाह रहा हूं आपको, ये पर्सनली है मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, कई सारे रीजन मैं बताऊंगा। इसका नाम है L G U R seven five double zero. सबसे पहली चीज़ ये है कि क्योंकि मुझे I P S panel की टीवी ज़्यादा पसंद है, तो ये जो L G U R seven five double zero खासकर अगर आप अमेजॉन से लेते हो तो इसमें आपको I P S panel मिल जाता है, जो कि मेरी सबसे पहली जो जरूरत है वो पूरी करता है। दूसरी चीज़ यार ये जो वाइड एंगल व्यू होता है I P S panel में वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, वो चीज़ इसमें मिल रही है। तीसरी चीज़ ये प्रोसेसर सबसे ज़्यादा अच्छा होना चाहिए किसी भी टीवी का, तभी वो टीवी बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाती है। लेकिन इस वाले टीवी में ये चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से एलजी ने इंप्लीमेंट किया है। इसमें अल्फा सिक्स जेन सिक्स प्रोसेसर लगा हुआ है, sorry alpha five gen six processor लगा हुआ है।
अल्फा फिफ्थ का जो जनरेशन सिक्स प्रोसेसर है ना भाई साहब, ये प्रोसेसर सबसे अच्छी चीज़ है, इसमें आप गेमिंग, इसमें up screen to four K, four K colour picture quality, H D R की क्वालिटी हर एक मामले में हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छी है। सबसे पहले इसकी प्राइसिंग सुन लीजिए। अगर आप 43 इंच की टीवी खरीदने जाते हो फोर की, तो इसकी प्राइसिंग आपको मात्र ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन मतलब थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की मिल जाएगी आपको। इतनी बढ़िया प्राइस रेंज के साथ वाली टीवी आती है। वही फिफ्टी इंच की टीवी खरीदना चाहो तो लगभग आपको मिल जाएगी फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ की। फिफ्टी फाइव इंच की टीवी खरीदो तो लगभग मिल जाएगी फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ की। और सिक्सटी फाइव इंच की टीवी खरीदना चाहोगे तो वही मिल जाएगी आपको सिक्सटी सेवन या सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ की। ये तो था प्राइसिंग लाइनअप। सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है एलजी की जो खासियत क्या है, इसमें अप स्केलिंग टू फोर के बहुत अच्छी एज लाइक मैं जैसे मान लीजिए कोई भी फुल एच डी कंटेंट देख रहा हूँ, उसको ये कन्वर्ट करके फोर के में कन्वर्ट कर देता है, उसके रेजोल्यूशन बढ़ा देता है, जो कि अप टू 90 टू 95% तक ये ऐसा कर लेता है। इसके मारे मुझे इसकी जो अप स्केलिंग टू फोर के बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मतलब यार इसके बराबर बहुत सारी कंपनियां इस प्राइस रेंज में जो है कोशिश कर रही है लेकिन नहीं पहुंच पा रही, जो इसके अपने फोर के साथ साथ में इसमें गेमिंग सिक्सटी हर्ट्ज का ही पैनल, लेकिन जो गेमिंग इसमें होती है प्रोसेसर क्योंकि काफी अच्छा लगा उसके मारे से इसमें गेमिंग बहुत अच्छी स्मूथ गेमिंग होती है। वेरिएबल रिफ्रेश रेट आपको मिल जाएगा फोर्टी हर्ट्ज से सिक्सटी हर्ट्ज के बीच में, ये भी चीज इसमें। और गेमिंग भी बहुत अच्छी H D M I two point one के पोर्ट के थ्रू कर सकते हो और बहुत बेहतरीन टीवी है। मेरे ख्याल से ऐसी टीवी घर में लाओगे अगले सात आठ साल तक कोई भी दिक्कत नहीं वाली इस वाली टीवी में, इतने सारे रीजंस के मारे। लिंक इसकी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, वहां जाकर आप इसको खरीद सकते हो। L G U R seven five double zero, link is in description box. हाँ तो गाइस अब जो तीसरी टीवी आपको बताने वाले हैं ये भी मेरी पर्सनली बहुत ज्यादा फेवरेट है, खासकर क्योंकि इसमें फीचर्स बहुत सारे हैं यार, और ऐसी बात नहीं कोई फीचर काम ना करो, सारे फीचर हंड्रेड परसेंट अच्छी तरीके से काम करते हैं। उसका नाम है Xiaomi tv x pro। और Xiaomi tv x pro की बात करें ये आपको तीन साइज में मिलती है, 43 इंच, 50, 55। 43 इंच की प्राइसिंग बात करो तो प्रेजेंट टाइम आपको thirty two to thirty three thousand, fifty inch की प्राइसिंग बात करो लगभग फोर्टी टू थाउजेंड और फिफ्टी फाइव इंच की प्राइसिंग बात करो लगभग forty seven to forty eight thousand rupees. Card से नवा लगा तो मे भी कम हो जाए। सबसे पहली चीज Xiaomi tv x pro, ये जो टीवी है ना ये सुनने में आपको पता चला होगा ये भाई साहब ये प्रो टीवी है और इसीलिए इसमें कोई भी चीज छोड़ ही नहीं गई है। सबसे पहले आपको इसकी खूबियां बताता हूं। सबसे पहले लुक वाइज बात करोगे तो आपको प्रीमियम मेटल बेजल लेस डिजाइन मिल रही है, स्टैंड भी आपको मेटल के ही आपको साथ साथ में मिलते हैं। इन बॉक्स के अंदर आपको एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने, खाली वॉल माउंट के लिए आपको अलग से पैसे देने पड़ेंगे। दूसरी चीज जो कलर पिक्चर क्वालिटी, इसमें आपको डॉल्बी विजन भी मिल रहा है, H D R ten plus भी मिल रहा है, एच एल जी भी मिल रहा है, ऐसी कोई फीचर्स नहीं पिक्चर कोडेक जो इसमें ना मिल रही है। दूसरी चीज ये डॉल्बी एटमॉस इनबिल्ट थर्टी वॉट के स्पीकर मिल रहे हैं, फिफ्टी या फिफ्टी फाइव इंच की टीवी लेते हो तो वहां आपको फोर्टी वॉट के स्पीकर मिल रहे हैं। और यही नहीं, डॉल्बी विजन I Q भी मिल रहा है और आपको फार फील्ड माइक भी मिला। मतलब रिमोट किनारे रख दीजिए, खाली टीवी को ओके गूगल बोल कर इंस्ट्रक्शन देकर के टीवी को कमांड दे सकते हो, चेंज कर सकते हो, चैनल वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। सबसे अच्छी चीज ये आपको रिमोट में भी डेडिकेटेड गूगल असिस्टेंट की बटन भी मिल रही है और इसमें आपको गूगल ओएस मिल रहा है जो कि दो जीबी रैम सोलह जीबी स्टोरेज के साथ आता है और बहुत अच्छा प्रोसेसर के साथ भी है। और भी सारी चीजें सुन लीजिए यार, इसमें आपको जो है एम्बिएंट लाइटिंग मिलेगी, मतलब आपके रूम में अगर मान लीजिए रात में टीवी देखते हो तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस घट जाएगी, अगर आप लाइट जलाते हो तो ऑटोमेटिक टीवी की भी ब्राइटनेस बढ़ जाएगी। आपको ऐसे स्मार्टफोन होता है वही सेम चीज इसमें होती है, ब्राइटनेस घटती अपने आप से है, बढ़ती अपने आप से है, ये सब चीजें फीचर्स हैं। लेकिन अब आती है कलर पिक्चर क्वालिटी की, तो वाकई में मैं टीवी पर्सनली मैंने इसको खुद यूज किया हुआ है लगभग एक साल तक, बहुत अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी की टीवी है यार, किसी भी एंगल से कोई भी कमी नहीं है, इतने सारे फीचर्स लोडेड होने के बावजूद, इसीलिए थोड़ी सी प्रीमियम टीवी है। मतलब प्रीमियम नहीं बोल सकते, थोड़ी सी महंगी आपको पड़ जाएगी, क्योंकि नॉर्मल टीवी आपको थर्टी थाउजेंड मिलती है, इसमें फीचर्स ज़्यादा है, इसीलिए टीवी आपको थर्टी थ्री तक पड़ जाएगी, थ्री थाउजेंड रुपीज एक्स्ट्रा। लेकिन हाँ, साउंड के मामले में, पिक्चर क्वालिटी के मामले में, कलर क्वालिटी के मामले में, कलर पैच के मामले में, हर एक मामले में बहुत अच्छी टीवी, इसलिए मेरी लिस्ट में ये फेवरेट टीवी है। लिंक इसकी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी सारे सारे टीवियों की, वहां से जाकर आप इसको खरीद सकते हो। हाँ तो गाइस, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ा जाए, यहाँ पे मैं जो आपको चौथी टीवी बताने वाला हूँ, ये पर्सनली बहुत सारे लोगों को अच्छा लगेगा सुनकर, क्योंकि ये सोनी कंपनी टीवी है जिसका नाम है Sony X75L या फिर Sony X74L। बात कीजिए अगर इस वाली टीवी की तो लगभग ये सिक्सटी थाउजेंड के आसपास इसकी प्राइसिंग आती है, sixty thousand to sixty two thousand rupees fifty five inch की टीवी की। और ये 43 इंच की साइज भी आपको इसमें मिल जाएगी लगभग 47, 48 या 49 के आसपास इसकी प्राइसिंग चलती है। बाकी सारी प्राइसिंग आप देख सकते हो खुद ही जाकर के। बात कीजिए इस वाली टीवी की, सबसे पहले देखो Sony X75L या फिर 74L, दोनों में फर्क खाली इतना है कि जो आपको X R hundred, X R two hundred फर्क, मतलब कि एम ई एम सी का फर्क पड़ेगा। और ये फर्क आप पर्सनली देखकर पसंद पता भी नहीं कर पाओगे दोनों टीवी, क्योंकि लगभग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेम है। थोड़ा बहुत जो अंतर है उसको ना के मान के चलिए, दोनों में से कोई भी टीवी ले सकते हो। अब आते हैं टीवी के बारे में। Sony X75L लेते हैं अगर, तो भाई साहब इस टीवी में जो कलर पिक्चर क्वालिटी में, जबकि इसमें डॉल्बी विजन नहीं मिलता है आपको, हाँ जी भाई साहब, लेकिन तब भी आप इसमें डॉल्बी विजन के कंटेंट चलाओगे और आप किसी अदर कंपनी की टीवी से डॉल्बी विजन से इसको कंपेयर करो, आपको इसका डॉल्बी विजन नहीं, उसके बावजूद इसके डॉल्बी विजन के कंटेंट ज्यादा अच्छे लगेंगे देखने में, इस हद तक। हाँ, थोड़ी सी प्रीमियम टीवी में आ जाती है, पैसे ज्यादा लेती है, क्योंकि सोनी कंपनी आपको पता है यार एक एक कलर पैच को रिसर्च करके रिसर्च करके बाद उसको इंप्लीमेंट करने में सालों लगा देती है, तब जाकर के वो टीवी को लॉन्च करती है। वो ऐसे वैसे नहीं कि बस उठाया टीवी, चाइना से माल खरीद लिया, इधर खरीद थर्ड पार्टी से सब कुछ एक साथ डाला और आपको भेज दिया, ये सोनी का काम ही नहीं है। वो खुद की बनाई हुई टीवी पर रिसर्च करती है और सोनी को यार काफी सारे लोग कॉपी कर रहे हैं एक तरीके से देखा जाए। और सोनी टीवी के मामले में एक तरीके से आप बोल सकते हो किंग है। बहुत अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी का आपको टीवी चाहिए ना, मैं एक ही शब्द में कहूंगा, आप ये वाली टीवी जाकर के ले लीजिए, दस साल तक टीवी में कोई दिक्कत नहीं वाली। दूसरी चीज, गेमिंग भी कर सकते हो Xiaomi टीवी, अरे सॉरी sony X75L या 74L में आपको अलग से इसमें PS5 के थोड़े से एडेड फीचर्स मिल जाएंगे। हालांकि 60 हर्ट्ज का ही पैनल मैं शुरुआत में बता देता हूँ। और ऑल राउंड टीवी है, बस आपको अलग से अगर सिनेमेटिक इफेक्ट वाला फील चाहिए, बस एक ही कमी लगती है मुझे सोनी में, खाली ट्वेंटी वाट के स्पीकर मिलते हैं, चाहे आप किसी भी साइज की टीवी ले लो, तो आपको अलग से साउंड बार सिस्टम खरीदना पड़ सकता है। खैर वो इतनी बड़ी बात नहीं है, चार पाँच दस हज़ार के पंद्रह हज़ार का साउंड बार सिस्टम मिल जाएंगे, उसकी भी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसीलिए मेरी टीवी फेवरेट टीवी है, क्योंकि यार जो टोनिंग पिक्चर टोनिंग देती है वो भाई साहब लाजवाब है। लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी Sony X75L and 74L की, वहां जाकर के आप इसको खरीद सकते हो। हाँ तो भाई साहब ये जो टीवी आपको बताने वाले हैं ना, इसमें ऐसी कोई चीज नहीं है जिसमें मुझे कमी लगती हो, इसीलिए फेवरेट सबकी अपने आप से हो जाती है वाली टीवी। इसका नाम है Hisense U7K। सबसे पहले चीज इसकी जो प्राइसिंग है वो सबसे ज्यादा अच्छी है, क्योंकि इस टीवी का प्राइसिंग है 55 इंच की टीवी लेते हो, 55 इंच से शुरू ही होती है, लगभग सिक्सटी थाउजेंड रुपीज प्राइसिंग है। 65 इंच की टीवी एट्टी थाउजेंड रुपीज प्राइसिंग है, 75 इंच की टीवी की one lakh twenty thousand rupees pricing है। अब बात आती है, ये प्रीमियम टीवी में आती है, और ये जो टीवी है ना भाई साहब, आपको इसके अंदर जो फीचर्स मिल रहा है वो आजकल के प्रेजेंट टाइम में किसी भी अदर कंपनी टीवी लोग लगभग एक लाख के ऊपर चले जाते हैं ऐसे फीचर्स। ये आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज में ऐसे फीचर्स दे रहा है 55 इंच की टीवी में। जैसे सबसे पहली चीज, ये वन थाउजेंड निट्स की पैनल ब्राइटनेस मिलती है, जो कि मिनी एलईडी टीवी है, फुल एरे डीलाइट पैनल के साथ आती है, जो कि QLED टीवी आपको मिलती है, टू फोर्टी हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट मिल जाता है, डॉल्बी विजन आईक्यू मिल जाता है, मतलब AMD FreeSync में मिल जाता है, 144 हर्ट्ज का नॉर्मल पैनल है, गेमिंग करोगे 240 हर्ट्ज तक पहुंच जाता है। यही नहीं, डॉल्बी एटमॉस के इनबिल्ट स्पीकर मिल जाते हैं, तीन जीबी की रैम मिल जाती है, थर्टी टू जीबी का स्टोरेज मिल जाता है। मैं थक जाऊंगा बताते बताते इतने सारे इसमें फीचर्स। और सबसे बड़ी चीज जो कलर पिक्चर क्वालिटी इसकी मिलती है ना, क्योंकि QLED टीवी है और जो कलर पिक्चर क्वालिटी इसकी है वो आपको लगभग लगभग सोनी एक्स एट्टी टू एल के बराबर मिलती है। आप खुद इमेजिन नहीं कर सकते इतनी अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी, जिससे मैं कंपेयर किस टीवी से कर रहा हूँ, खुद सोचिए। वो टीवी को अगर आप 55 इंच की टीवी लेना चाहते हो उसकी प्राइसिंग लगभग लगभग इसे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज ज्यादा है, वो eighty thousand to eighty five thousand rupees की टीवी मिलती है 55 इंच की टीवी, और ये आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज की मिल रही है। और जो कलर पिक्चर क्वालिटी दे रही बीस पच्चीस हजार कम होने के बावजूद वो उसके बराबर है। इस हद तक इसमें जो है रिसर्च करी है, वाकई में हाईसेंस ने बहुत काबिल तारीफ दी हुई है। इसीलिए मेरे लिस्ट में, फेवरेट लिस्ट में हमने इसको चुना हुआ है यार। और मुझे, मैं पर्सनली जब इसमें देखता हूँ मुझे खाली एक ही चीज़ कमी लगती है, वो है इसमें विदा ओएस। इसमें आपको गूगल ओएस की टीवी नहीं मिलती, लेकिन यार ओएस इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है। ओएस में क्या है, आपको ऐप्स ही तो ज़्यादा नहीं मिलेंगे, लेकिन जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म के ऐप्स हैं ना जो जरूरी है, जितने भी होते हैं जरूरी, वो सारे के सारे हैं। एक्स्ट्रा फुंटू उंटू वाले ऐप्स इसमें हो सकता है आपको ना मिले, अगर आपको वो ऐप्स तब भी चाहिए, आप दो तीन चार हज़ार रुपए की अमेजॉन की फायर टीवी स्टिक लाइए, आपको सारे के सारे वही सारे ऐप्स मिल जाएंगे जितने भी गूगल ओएस के ऐप्स होते हैं, तो उसकी चिंता की बात नहीं है। बाकी बात कीजिए sound, colour, picture quality, toning, सब मामले में टीवी बहुत बेहतरीन है। और वन थाउजेंड निट्स का पैनल है, सिक्स हंड्रेड निट्स का तो नॉर्मल पैनल है, मतलब हम नॉर्मल टीवी देख रहे होगे ना, वहाँ सिक्स हंड्रेड निट्स की टॉप ब्राइटनेस मिल जाएगी आपको। और जहां पर जरूरत है वहां पे वन थाउजेंड निट्स की टॉप ब्राइटनेस की टीवी पहुंच सकती है। बहुत अच्छी टीवी है, एक शब्द में कहूंगा लेना चाहते हो इसकी जो लिंक होगी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, Hisense U7K की link is in description box. हाँ तो गाइस, अब जो आपको आखिरी टीवी है मेरे लिस्ट में जो फेवरेट टीवी है, इस टीवी का नाम है LG OLED A3 TV. LG OLED जो A3 TV है ना, ये जो टीवी है मतलब यार, मतलब बियॉन्ड इमेजिनेशन कलर्स इसमें मिलते हैं आपको। सबसे पहली चीज, ये टीवी की जो कलर पिक्चर क्वालिटी मुझे सोनी एक्स नाइनटी एल से भी ज़्यादा अच्छी मिलती है। हाँ जी भाई साहब, फिर से सुन लीजिए, सोनी एक्स नाइनटी एल से भी ज़्यादा अच्छी मुझे इसकी कलर पिक्चर क्वालिटी दिखती है। दूसरी चीज़, ये जो ब्लैक्स इसमें मिलते हैं वो इस प्राइस रेंज में कोई भी अदर कंपनी दे ही नहीं सकती, क्योंकि एल जी जो है ओलेड टीवी बनाने में किंग है। आप समझ लीजिए मैं किस हद तक बता रहा हूँ इस टीवी को। दूसरी चीज़, ये जो LG OLED A3 TV है, ये आपको सबसे अच्छी चीज़ ये इसकी जो प्राइसिंग है बहुत अच्छी है यार। सोनी एक्स नाइनटी एल की प्राइसिंग लगभग एक लाख के ऊपर पहुंच जाती है। इस टीवी को fifty five, forty eight inch से शुरू होती है, फोर्टी इंच की, फोर्टी एट इंच की टीवी लेते हो तो लगभग आपको मिल जाएगी एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की। और फिफ्टी फाइव इंच की टीवी लेते हो वन लाख टेन थाउजेंड रुपीज़ की। और सिक्सटी फाइव इंच की जो सबसे बड़ा साइज लगभग इसमें बोल सकते हो वो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है। प्राइसिंग बहुत सही है बॉस, क्योंकि सोनी एक्स नाइनटी एल का जो प्राइसिंग है ना वो एक लाख बीस हज़ार रुपये तक पहुंच जाता है, कुछ कुछ मतलब तीस चालीस हज़ार रुपये से महंगा पड़ जाता है। अब आते हैं इस वाली टीवी के बारे में, क्योंकि ये ओलेड टीवी है, जो ब्लैक्स हैं वो बहुत बियॉन्ड इमेजिनेशन, आप सोच नहीं सकते इतनी अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी मिलती है। मतलब यार आप इसमें कोई भी टाइप का कलर देखिए, कोई भी टाइप की पिक्चर देखिए, आप सोच नहीं सकते इतने अच्छे तक इसमें जो है एक एक पिंच कलर इतने अच्छे मिलते हैं, क्योंकि ब्लैक्स बहुत अच्छे होते हैं। ओलेड टीवी के जो ब्लैक्स होते हैं ना, कोई भी कोई भी अदर पैनल इसके बराबर के वीए पैनल की टीवी भी इतने बराबर अच्छे ब्लैक्स नहीं दे सकते जितने अच्छे ओलेड टीवी के ब्लैक्स होते हैं। यही नहीं, आपको इसमें अल्फा सेवन का जेन सिक्स प्रोसेसर मिल जाता है और अल्फा सेवन का जो जेन सिक्स प्रोसेसर है उसके कारण से आप इसमें gaming, colour picture quality, up scaling to four K बहुत बेहतरीन, आप सोच नहीं सकते हो। साथ साथ में आपको इसमें ए आई सुपर स्पेलिंग भी मिल जाती है, इन्फिनाइट कॉन्ट्रास्ट मिल जाता है आपको, फुल वेब ब्राउजिंग सिस्टम में मिल जाता है, ऑटो लो लेटेंसी मोड साथ डॉल्बी विजन I Q और साथ साथ में डॉल्बी एटमॉस के इनबिल्ट स्पीकर भी मिल जाते हैं। किसी भी सिनेरियो में कोई भी कमी नहीं रखी गई इस वाली टीवी की। आंख मूंद के इस वाली टीवी को अपने घर पे लेकर के आइए, दस साल तक कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। इस अच्छी तरीके टीवी है, बहुत अच्छी कलर पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ हर एक मामले में हर एक अच्छी टीवी अच्छी है। लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए इस वाली टीवी की, LG OLED A3 की, वहां जाकर इस वाली टीवी को खरीद सकते हो, जो कि मेरे फेवरेट लिस्ट में आखिरी टीवी थी और सबसे ज्यादा फेवरेट टीवी थी और पर्सनली मुझे बहुत ज्यादा पसंद है यार ये टीवी यार। तो गाइस फिर से आपको एक बार फिर से मेरी सारी साइड मैंने अपनी खुद की फेवरेट टीवी बताई है, क्योंकि ये होली का त्यौहार है तो खुशियों बांटने का त्यौहार है, तो मैंने अपनी जितनी भी खुशियों वाली टीवी वो सारी सारी आपको बता दी। और एक बार फिर से आप सभी को वेरी हैप्पी होली। और एक हिसाब से रिक्वेस्ट है यार, इस वाली होली में अगर आप कोई भी अपने लिए 4K TV खरीदने वाला है तो उन टीवी को जो खरीदेगा उसकी जो परचेस लिंक होगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, वहां जाकर के आप खरीद सकते हो। और प्लीज मेरी दी हुई लिंक से अपनी परचेस को पूरा करिएगा, आपको सिंगल रुपए भी एक्स्ट्रा देने नहीं होंगे और लगे हाथ मुझे कुछ छोटा सा अमाउंट मिल जाएगा आपकी तरफ से। और क्योंकि ये एफिलिएट अमाउंट होता है तो इस अमाउंट को इकट्ठा करके ऐसी टीवी लाते हैं, अनबॉक्स करते हैं और आपको सब कुछ सच बता पाते हैं बिना किसी ब्रांड के दबाव में आ बिना। साथ साथ में बहुत सारे लोग बोलेंगे यार आपने ये टीवी नहीं बताई, वो टीवी नहीं बताई, सैमसंग टीवी, तो भाई साहब मेरी खुद की फेवरेट टीवी है। अब ये मुझे तय करने दो <laughs> कि मेरे फेवरेट टीवी कौन सी है, क्योंकि कुछ कुछ ना कुछ मुझे किसी ना किसी टीवी में बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, इसीलिए मैंने आपको वो चीज़ रिकमेंड करी है। और जितनी भी टीवी मैंने आपको बताई, ये टीवी में से कोई भी टीवी आप अपने घर में लाते हो, मैं आपसे वादा करता हूँ आपको अगले चार पाँच छः सात साल तक कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। इतनी अच्छी सारी की सारी मैंने टीवी आपको रिकमेंड करी है, मतलब खुद सोच सकते हो क्या बता रहा हूँ यार मैं आपको। तो सबकी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। चैनल को लगे सब्सक्राइब के लिए साथ साथ में अपने दोस्त यार सबको जरूर शेयर करिए, खासकर जिसको 4K smart TV करनी है। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, happy Holi, tata, bye bye.